हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush और बात करेंगे दोस्तों इस वीडियो में सेकंड मार्च यानी आज की ग्रे मार्केट प्रीमियम के बारे में। अब ज़रूर देखिए जो इश्यूज़ है वो अगले मतलब जो I P Os अगले हफ्ते से काफ़ी और ओपन होने वाली है, तो आप सबको पता ही है। ज़रूर देखिए एक्सिकॉम आईपीओ को लेकर भी हम चर्चा करेंगे because allotment अब आउट हो चुका है, तो अगर आपने चेकआउट नहीं किया तो जाके चेकआउट कर सकते हैं, वो आईपीओ डेफिनेटली इंपॉर्टेंट है। बाकी ज़रूर देखिए बाकी जो आईपीओ उनके बारे में चर्चा करेंगे क्योंकि बहुत अच्छे अच्छे आईपीओ ओपन होने वाले मेन बोर्ड में भी और एसएमईज में भी। तो वीडियो को देखिएगा पूरा क्योंकि इंपॉर्टेंट होने वाला है। लेकिन दोस्तों उससे पहले अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। स्टूडेंट शुरू करते हैं मुक्का प्रोटीन से। तो मुक्का प्रोटीन्स आईपीओ का आपको पता ही है, दो दिन कंप्लीट हो चुके हैं, अब एक दिन और बचा हुआ है। कौन सा? फोर्थ ऑफ मार्च का, जब आप इस इशू में पैसा लगा सकते हैं। एक रुपये की फेस वैल्यू है, प्राइस बैंड है ट्वेंटी सिक्स से ट्वेंटी एट रुपीज़ पर शेयर का, फाइव थर्टी फाइव शेयर्स का लॉट साइज है। कुल मिला के दो सौ चौबीस करोड़ का ये आईपीओ है, जिसमें से फ्रेश इशू है पूरा का पूरा। बीएसई एनएसई दोनों पे आपको इसकी लिस्टिंग देखने को मिलेगी। आज जरूर देखिए सैटरडे था, मार्केट ओपन था, बट आप सबको पता ही है ये जो मार्केट था वो स्पेशल ट्रेडिंग सेशन था डिजास्टर रिकवरी साइड के लिए। इसलिए आज के लिए दोस्तों जो आईपीओ की विंडो है वो आपको पता है क्लोज है, तो सब्सक्रिप्शन आज का कोई निकल कर नहीं आएगा। बट जो शुरुआत के दो दिनों में सब्सक्रिप्शन हमको देखने को मिला है वो आप देख सकते हैं करीबन Q I B portion one point eight six time subscribe हुआ है, H N I portion six point two six time subscribe हुआ है, जिसमें big H N I three point one two and small H N I twelve point five four. Retail category almost ten point three eight times के आसपास सब्सक्राइब कर चुकी है इशू को, एंड टोटल मिलाकर ये सेवन टाइम्स के आसपास इशू जो है वो सब्सक्राइब हो चुका है। कुल मिलाकर एक हज़ार एक सौ सात करोड़ के आसपास इस इशू में रिसीव हो चुके हैं। अपने आप में हम कह सकते हैं कि जो सब्सक्रिप्शन है वो काफ़ी शानदार निकल कर आ रहा है, काफ़ी दमदार निकल कर आ रहा है। इन इश्यूज़ के अंदर पैसा अच्छा खासा हम कह सकते हैं आने की एक्सपेक्टेशन है ऑन द लास्ट डे. तो लास्ट डे को देखते हैं कि कितना टोटल सब्सक्राइब होता है ये इशू। बट सब्सक्रिप्शन अभी तक अच्छा है, ठीक ठाक है, हम ये जरूर कह सकते हैं, बिकॉज इशू का साइज उतना बड़ा नहीं है। तो ऐसे देखा जाए तो सात गुना कुछ खास नहीं लगता है, बट ठीक है, आखिरी दिन देखते हैं कितना पैसा और आता है। Next is Rk Swamy. R K Swamy IPO दोस्तों ओपन होने वाला है from fourth of March to six of March. इसका डिटेल वीडियो चैनल पर दोस्तों कल आउट होगा, जिसमें हम बात करेंगे कंपनी के बारे में इन डिटेल। पाँच रुपये की इसकी फेस वैल्यू है, टू सेवेंटी से टू एटी एट रुपीज़ का प्राइस बैंड है, फिफ्टी शेयर्स का लॉट साइज है, चार सौ तेईस करोड़ का ये आईपीओ है, जिसमें से फ्रेश इशू है वन सेवेंटी थ्री करोड़ का और बचा हुआ बाकी का ऑफर फॉर सेल करीबन two fifty point five six crore का। इसमें कंपनी ने अपने एम्प्लॉयज़ के लिए डिस्काउंट रखा है ट्वेंटी सेवन रुपीज़ पर शेयर का और B S E N S E दोनों पर इसकी लिस्टिंग भी हमको देखने को मिलेगी। इसमें दोस्तों जो रिजर्वेशन है वो सेवेंटी फाइव परसेंट रखा गया है क्यू आई बीज़ के लिए, टेन परसेंट रखा गया है रिटेलर्स के लिए और फिफ्टीन परसेंट रखा गया है for the H N I category. इसके बाद दोस्तों जो आईपीओ आता है वो है JG Chemicals का। ये भी दोस्तों नया मेन बोर्ड आईपीओ है जो ओपन होने वाला है from fifth of March to seventh of March, right. ये पाँच मार्च से सात मार्च के बीच में ओपन होगा। दस रुपये की इसकी फेस वैल्यू है, दो सौ दस रुपये से दो सौ इक्कीस रुपये का प्राइस बैंड है, सिक्सटी सेवन शेयर्स का लॉट साइज है, two fifty one point one nine crore का इस आईपीओ का साइज है, जिसमें से फ्रेश इशू है वन सिक्सटी फाइव करोड़ का और बचा हुआ बाकी का ऑफर फॉर सेल 86.19 करोड़ का। बीएसई एनएसई दोनों पर इसकी लिस्टिंग भी हमको देखने को मिलेगी। तो ये भी नया इशू है जो ओपन होने वाला है कब से, फ्रॉम याद रखिएगा फिफ्थ ऑफ मार्च।
इसके बाद दोस्तों नया मेन बोर्ड आईपीओ जो 6 मार्च से ओपन होगा उसका नाम है गोपाल नमकीन। अब गोपाल नमकीन और Gopal Snacks याद रखिएगा एक ही आईपीओ, तो कंफ्यूज मत होना कि अलग अलग आईपीओ का ये नहीं, दोनों एक ही आईपीओ है। कोई Gopal Snacks के नाम से कह रहा है, कोई गोपाल नमकीन के नाम से, बट गोपाल नमकीन हम कह सकते हैं इस आईपीओ का नाम है ऑफिशियल। सो छः मार्च से ग्यारह मार्च के बीच में ये इशू ओपन होगा। एक रुपये की इसकी फेस वैल्यू है, थ्री एटी वन से फोर जीरो वन रुपीज़ का इसका प्राइस बैंड है। थर्टी सेवन शेयर्स का लॉट साइज है, करीबन सिक्स हंड्रेड एंड फिफ्टी करोड़ का ये आईपीओ है। पूरा का पूरा ऑफर फॉर सेल है। इसमें कंपनी ने अपने एम्प्लॉयज़ के लिए, कौन सी कंपनी के एम्प्लॉयज़ याद रखिएगा, जब मैं एम्प्लॉयज़ की बात कर रहा हूँ तो वो गोपाल नमकीन के जो एम्प्लॉयज़ हैं उनके लिए ये डिस्काउंट है, किसी और एम्प्लॉयज़ के लिए नहीं। अगर आप कोई ऑर्गेनाइजेशन में काम करते हैं उसके एम्प्लॉय, तो ये आपके लिए डिस्काउंट नहीं है, सिर्फ गोपाल नमकीन के लिए। Because काफ़ी लोग इसमें भी कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये कौन से एम्प्लॉयज़ की बात कर रहे हैं। तो ये सिर्फ उस कंपनी के जो रिलेटेड कंपनी है यानी गोपाल नमकीन, उनके एम्प्लॉयज़ के लिए thirty eight rupees per share का डिस्काउंट है, यानी उनको चार सौ एक रुपये में शेयर नहीं मिलेगा, माइनस थर्टी एट रुपीज़ कर लीजिए, उतने में उनको शेयर मिलता हुआ नजर आएगा। B S E N S E दोनों पर इसकी लिस्टिंग भी हमको देखने को मिलेगी। याद रखिएगा इसके अंदर फिफ्टी परसेंट रिजर्वेशन दोस्तों रखा गया है for the Q I Bs, thirty five percent for the retail and fifteen percent for the H N I category. अब दोस्तों बाकी आईपीओ जो ग्रे मार्केट पर चर्चा कर लेते हैं, तो पुणे ई स्टॉक ब्रोकिंग एक बीएसई एसएमई इशू है, करीबन thirty eight point two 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 three crore का, एटी थ्री रुपीज़ का प्राइस बैंड है एंड एटी थ्री रुपीज़ ही ग्रे मार्केट यानी हंड्रेड परसेंट हमको प्रीमियम देखने को मिल रहा है। तो अपने आप में दमदार प्रीमियम है, याद रखिएगा ये इशू सात मार्च से बारह मार्च तक ओपन रहेगा। नेक्स्ट is Shri Karni Fabcom, एक एनएसई एसएमई इशू है, दो सौ सत्ताईस रुपये का इसका प्राइस बैंड है और ग्रे मार्केट आप देखेंगे तो तीन सौ रुपये करंटली चल रही है, यानी ऑलमोस्ट one thirty two percent इसकी प्रीमियम जो है वो चल रही है। Forty two point four nine crore का इस आईपीओ का साइज है। ये छः मार्च से ग्यारह मार्च के बीच में नया एसएमई इशू है जो ओपन होने जा रहा है। नेक्स्ट is Gopal snacks, एक और दोस्तों मेन बोर्ड आईपीओ जब हमने बात करी, ग्रे मार्केट ऑलमोस्ट थर्टी परसेंट पर चल रही है। अब एक सौ साठ रुपये तक का इसका हाई बना है, आपको बता दूं, बट बहुत फ्लक्चुएशन देखने को मिले हैं because एक सौ साठ से एक बार सीधा नब्बे आ गई, फिर एक सौ साठ से वाप मतलब जो नब्बे से फिर वापस नाइन्टी फाइव, then अब वन ट्वेंटी रुपीज़ तक फिर हमको देखने को मिल रही है। तो अच्छी बात क्या है कि करंट थर्टी परसेंट के आसपास का इसका प्रीमियम चल रहा है, तो बढ़िया है। Let's see कितना इसको रिस्पॉन्स मिलता है। Next is Kora fine diamond, एक B S C S M issue है, पचपन रुपये का इसका प्राइस बैंड है, पाँच करोड़ का इस आईपीओ का साइज है और ये छः मार्च से ग्यारह मार्च के बीच में ओपन होगा। अगला है Jg Chemicals, याद रखिएगा मेन बोर्ड इशू है, ग्रे मार्केट twenty two point six two percent currently चल रहा है। ये इशू पाँच मार्च से ओपन होने जा रहा है, याद रखिएगा मेन बोर्ड आईपीओ है, ठीक है। नेक्स्ट is सोना मशीनरी, एक एनएसई एसएमई इशू जो दोस्तों ओपन होने वाला है from fifth of March to seventh of March, एक एसएमई इशू है, no doubt one forty three rupees का प्राइस बैंड है, fifty one point eight two crore का आईपीओ का साइज है और ये इशू पाँच मार्च से ओपन हो जाएगा। Next is V R infra space, एक और एनएसई एसएमई इशू जो ओपन होने वाला है from fourth of March to sixth of March, eighty five rupees का इसका प्राइस बैंड है और ऑलमोस्ट दोस्तों ट्वेंटी पॉइंट फोर जीरो करोड़ का इस आईपीओ का साइज है। ये इशू भी दोस्तों ओपन होगा चार से छः मार्च के बीच में। Next is Rk Swamy, current grey market चल रहा है ऑलमोस्ट नाइनटीन परसेंट का, कई जगह पे ट्वेंटी परसेंट भी चल रहा है, बट मेजरली उन्नीस परसेंट का प्रीमियम हमको देखने को मिल रहा है और ये इशू ओपन होगा फ्रॉम मंडे। ज़रूर इसकी एंकर बुक के बारे में बात कर लेते हैं एक बार। तो कल दोस्तों जो डेटा निकल कर आया उसके हिसाब से कंपनी ने 187.22 करोड़ रुपीस रेस करें फ्रॉम their anchor investors. और इसमें दोस्तों जो नाम निकल कर आए, जो जो इंपॉर्टेंट नाम है राइट, वो भी समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो निप्पॉन लाइफ इंडिया इनका लार्जेस्ट इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर था जिसने ऑलमोस्ट 50 करोड़ के शेयर्स खरीदे। उसके बाद आदित्य बिरला सन लाइफ जिन्होंने करीबन 20 करोड़ के शेयर्स खरीदे। एंड सोसाइटी जनरल है, सिटी ग्रुप ग्लोबल है, कॉप्टेल मॉरिशस है, गोल्डमैन सैक्स है, बी एन पी परिबस है, एल आई सी म्यूचुअल फंड है, pine bridge global funds, Bajaj Allianz, J M financial mutual fund, S B I general insurance company. तो ऐसे कुछ बड़े नाम देखने को मिलेंगे जो इनके एंकर बुक में शामिल है। तो एक अच्छी यानी स्ट्रॉन्ग एंकर बुक हमको देखने को मिलती है बिकॉज बड़े बड़े नाम इसमें शामिल होते हुए नजर आए हैं। इसके बाद दोस्तों जो एसएमई इशू आता है वो है एमवीके एग्रो का। सो एमवीके एग्रो फूड का भी आखिरी दिन होने वाला है ऑन फोर्थ ऑफ मार्च। पैंसठ करोड़ का ये आईपीओ है, बट अभी तक दो गुना ही सब्सक्राइब हुआ है क्योंकि आठ परसेंट का इसका करंट प्रीमियम चल रहा है। MUKKA PROTEINS ग्रे मार्केट आप देख सकते हैं one zero three point five seven percent का चल रहा है। तो इसकी भी दोस्तों last day on fourth of March. Next is Bharat Highways InvIT. अब देखिए आईपीओ बंद होने के बाद ग्रे मार्केट स्टार्ट हुई है दो रुपये, बट मैंने आपको पहले भी कह रखा है कि ज़्यादा से ज़्यादा दो से पाँच परसेंट के बीच में इसकी लिस्टिंग हमको देखने को मिलेगी। तो दो परसेंट का प्रीमियम बहुत ज़्यादा चौंकाने वाला नहीं है। Platinum industries allotment out हो चुका है, तो सबसे तो कॉन्ग्रेचुलेशन टू ऑल दोज जिसको ये आईपीओ लगा। और बिल्कुल ग्रे मार्केट में गिरावट जरूर है, बट मेरे सबसे अच्छी लिस्टिंग होगी, वहाँ पर कोई ज़्यादा डाउट नहीं है। Purv Flexipack यहाँ पर भी दोस्तों अलॉटमेंट आउट हो चुका है, तो ये आईपीओ तो जिसको मिला उस सबको तो very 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 congratulation because it's a very big IPO अगर आपको लगा है, क्योंकि एक बहुत बढ़िया एसएमई इशू है जिसकी लिस्टिंग ऑलमोस्ट अभी 176 परसेंट ऊपर हो रही है, बट इससे ऊपर होने की और एक्सपेक्टेशन है। तो लेट्स सी होता क्या है। एक्सिकॉम का भी अलॉटमेंट आउट हो चुका है, तो ये आईपीओ जिसको लगा उनको भी वेरी वेरी कॉन्ग्रेचुलेशन बिकॉज ये सारे अपने आप में देखिए दमदार आईपीओज हैं जिनको लगे हैं। अलॉटमेंट जरूर काफ़ी लेट आया एक्सिकॉम और Purv Flexipack का, बट आउट हो चुका है, तो आप जाके चेकआउट कर सकते हैं, लिंक इन टाइम वेबसाइट पर आया है। बाकी ओवेस मेटल लिस्टिंग होने वाली है ऑन मंडे और इसकी भी ताबड़तोड़ लिस्टिंग हमको देखने को मिलेगी, तो लेट्स सी क्या होता है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था। होपफुली आपको वीडियो बढ़िया लगा होगा, अगर लगा तो लाइक कर देना, चैनल से पहली बार जुड़ो सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends for watching this video.